जब कभी कोई व्यक्ति डॉक्टर के पास जाता है और कमजोरी, ठकान, आलस जैसी समस्या को बताता है या फिर जिस किसी को भी रक्त की कमी होती रहती है तो डॉक्टर तुरंट उनको अनार के सेवन का सलाह लगभग सबसे पहले देते हैं। बीमारियों का एक दवाहे तक माना या उलेखित पाया जाता है। अनार के फाइदे एक अनार के लगातार रोजाना सेवन से शरीर की कमजोरी वा ठकान जैसी समस्या से छुटकारा मिलता है। साथ ही साथ हालसे नहीं लगती वा मन में चंचलता, दिमाग में ताजगी बनी र सकता है। तीन अनार के दाने को खूब चबा चबा कर खाने से पेट की कबज, खाने का ठीक से न पचना, खाने का शरीर में न लगना जैसी बहुत सी वीमारियों से छुटकारा मिलता है। चार बहुत से ऐसे भी लोग होते है कि वह भोजन तो ज्यादा करते है पर भोजन शरीर में नहीं लगता वही कई ऐसे भी होते है जो कहते है हमें भूख नहीं लगती तो ऐसे लोग अनार के जूस में हलका पीसा हुआ जीरा वस इंधा नमक डाल कर रोजाना पीना शुरू कर दे, जिससे यह समस्या जल्ग दूर हो जाएगी। पांच खाना खाने के बाद खटा धेका राना, सीने में जलन होती हो तो अनार के दानों से निकले जूस के बाद बचा भीये का वियर्थ खुजज में हलका नमक डाल कर खाए। शेह आउग पर रहा हो या बबासीर की शिकायत हो तो भी अनार का रस फाइदे मंद होता है और बीज को सुखा कर पीसने क के बाद तयार चूर्ण को सौफ के चूर्ण में मिलकर लेने पर बबासीर की समस्या से आराम मिलता है। ध्यान रहे की तेल मसाले वाले भोजन कुछ दिनों के लिए पूरी तरह छोड़ दे क्योंकि इसका सेवन करते रहने पर दवा का प्रभाव नहीं रह पाता। कन कम होती है तथा हृदय समबंदी समस्या से भी आराम मिलता है। नो बार बार पेसाब का होना या फिर पेसाब में जलन जैसे समस्याओं से आराम पाने के लिए भी अनार का सेवन फायदे मंध होता है। दस तांतों के मसूडों में खून की समस्या होतो अनार के फूलों को सुखा कर चून बना ले पीस कर उसके बाद ये साइचून में हलका नमक मिला कर मंजन करने से मसूडों के खून की समस्या दूर होती है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए हमारा चैनल और देखते रहे और भब रोचक खबरे।